Hello friend, Nita Ahir recipe में आपका बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ हेल्दी और tasty नाश्ता की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो बाउल में डाल देंगे एक कप गेहूं का आटा, आधा कप डाल देंगे बेसन का आटा और तीन से चार बड़े चम्मच सूजी डाल देंगे और डाल देंगे ढेर सारी सब्जियां, प्याज, गाजर, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और हरी मिर्ची। हरी मिर्ची मैंने दो डाली है और हरा धनिया डाल देंगे और मसाले में डाल देंगे धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, जीरा डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, गरम मसाला और आमचूर पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें पहले डेढ़ कप पानी डालेंगे और अच्छे से सब्जी और आटे को मिलाएंगे। बाद में ज़रूरत लगे तो और पानी डाल सकते हैं। फिर से हमने इसमें डाला है एक कप पानी। टोटल हमें इसमें ढाई कप पानी डाल दिया है और अच्छे से मिला देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाला है तो सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाए तब तक हम उसको ऐसे ही रख देंगे। तो बस यहाँ ढक्कन को बंद कर देंगे। तो बस यहाँ 10 से 15 मिनट हो चुकी है। नाश्ता बनाने के लिए हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है। अब हम गैस ऑन करके तवा गर्म होने के लिए रख देंगे। तवा गर्म हो जाए तब हम इसमें आधे चम्मच जितना तेल डालकर फैला देंगे और एक बड़ा स्पून इसमें बैटर डाल देंगे और ऐसे फैला देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। ऊपर थोड़ा सा तेल डालेंगे और पलट देंगे। तीन से चार बार पलट पलट कर पकाएंगे। ऊपर से थोड़ा सा क्रिस्पी बनेगा और अंदर से सॉफ्ट बनेगा। ये नाश्ता बच्चों को बहुत पसंद आता है। वैसे तो बच्चे सब्जी रोटी खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इसमें सब्जी भी है और रोटी भी है। मेरे बच्चे तो इस नाश्ते को बहुत पसंद करता है और मैं उसको लंच बॉक्स में, स्कूल में टिफ़िन में भी दे देती हूँ। वो बहुत ही अच्छी तरह से खा जाता है और बहुत ही खुश भी होता है। तो बस यहाँ हमारा एकदम tasty और हेल्दी नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। आप उसे हरी चटनी और टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर आएंगे एक नई रेसिपी के साथ।